दोस्तों मेरा नाम अनेल है मैं फिर से आप लोगों के लिए बेहतरे मुचर फंड लेक्या हूं याद रखना अगर मुचर फंड से आप अपनी गरीबी को दूर करना चाहते हो तो करनी है लोग क्या करते हैं पांच हजार पे अगर उसमें मेरे को आज एक बंदा मिला उसको सब्सक्राण दस अजार पर यह हैं और किया रहा हूं मूलधन और रखनोर को रहने दो को उस समय निकालो जब तक हम समय नहीं निकालेंगे तब तक ब्याज अच्छा मिलेगा 50जार क्या हो सकता है महलो आप ज़्यादा ज्यादा कोई चोटी मूटी साइक्ल फरीद लाई ह और उसके बाद पैसा खतम हो जाएगा म्यूचर फंड में अगर आप चार से पांच साल के लिए आना चाहते हो तो आओ एक दो साल के लिए मत आओ कोई फाइदा नहीं फिर तो आप आरड़ी एफड़ी पीफ पीफ इत्यादी जो कर रहे हो करते हो पर म्यूचर फंड में के के लिए आपको समय देना पड़ेगा और समय इतना दो कि आपको 15 या 20 साल के बाद में आपके गरीबी दूर हो जाए उसके लिए सोचो ना कि यह कि पांट 10,000 पर आगे और निकाल लो और फिर देख लेंगे दुबारा कर लेंगे क्या नई बात है मिल्चर फंड कहीं समाल का फंड जो आपके गरीब भी 101 परसंट खतम कर देगा इंडिया का सबसे बेस्ट फंड है आप सच करके देख सकते हो पहले नाम इसका रिलाइंज था अब बदल के इसका नम निपोन इडिया समाल कप रखती है एंसी का नाम से हुआ है पट जो एंसी है वो फट जरू करो हमेश्या हर वीडियो में ये बात मैं हर वीव को बताता हूं अब बड़े बड़े बैंकों के पास नहीं होता इतना पैसा है पर साथ जार करोड है और वोल्डें की बाद पर 215 कंपनी समाल कप चोट-चोटी कंपनियों पैसा लगाते हैं और वहीं कंपनी आगे चलके बड़ी बनती है और हमारा पैसा भी बड़ा बनता है दोस्तु पंद्रा में से चार बताता हूं चारों को चारों बैंक है अग सारे बैंक है और आप देख सकते हो इतने बड़े बैंक सेक्टर के अंदर में निपोन इंडिया स्माल का फंड मेंचर फंड आपका पैसा लगा रहा है तो आप सोच सकते हो कितनी मैनेजमेंट स्ट्रोंग होगी इनगी पर पहले पैसे निवात पर दरने की वियां पर जूडते नहीं है और रिटन की बात करें अधाई सब्सक्राइब देखो हमेशा थ्रीयर का द्यान देना है मैं हमेशा यह बताता हूं थरीयर का अगर 20 पर से उपर आ रहा ना तो रिटन उसमें पैसा लगा सकते हो अगर यह सारी आपके पास है तो फंड में बने रहो और निपोन इंडिया स्माल का फंड आप ले लो कि मंत्री डोजार पे करते हैं अठाइस परसंट रेटन अठारा साल कई बोलते हैं सब मेरी लड़की के शादी करने मैं ने अठारा साल के बाद उस अठारा साल बाद आपने इन्वेस्टमेंट करें चैर लाग 32 रुपे आपको में एक करोड़ 26 लाग नानवेजार 278 रुपे पूरी जिंदगी में इतना पैसा नहीं बना 26 लाग हुए नहीं बना क्योंकि हम गरीब हैं गरीब ही रह जाएंगे अगर हम सेविंग और इन्वेस्टमेंट में फरक नहीं समझते हैं इन्वेस्टमेंट के लिए हमें क्या करना पड़ेगा दूसरी राज चुननी पड़ेगी जहां पैसे को पैसा कमाना कमा के आए यह नहीं कि सेभिंग करें वहांँ सब्सक्वींग इसा सालवाद पच्य साल बचे की शाद्स हमारे पास कब